ये एक मीट में मैं आपको AZAC remote का टाइम सेट करके दिखाने वाला हो तो सबसे पहले आप इस तरह से SIM ejector tool लेके इस remote के reset ओगल में इस तरह से punch करके remote को reset करना होगा reset करने का एक और तरीका है आपको ये पीछे का धकन खोल के कोई भी एक battery निकाल देनी है फिर wait करना है screen का blank होने तक screen एक बार blank हो जाए तब आपको इस battery को वापस लगा देना है वापस लगाने पर आप देख सकते हैं ये type का reset हो रहा है तो reset होने के बाद इस तरह से time जो है वो blink करने लगेगा फिर आप aero key की मदद चाहिसे set कर सकते है एक दबा के रखने से time जो है वो speed में scroll होगा और धीरे धीरे प्रेस करने से ये जो है minute में धीरे धीरे स्क्रोल होता है तो आप एक बार time को match करके ये set button को प्रेस कर दीजिए ये time जो है वो set हो चुका यहां पर अब यसी को on करके यूज़ कर सकते है वैसे मज़दार टिप्स और ट्रिक्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को like और share कीजिए thank you